हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे vac subject पे, जो कि BA Programme और BA hons में होता है। ये semester 1 में भी आपको मिलता है और semester 2 में भी मिलता है। अगर आपने semester 1 में लिया होगा तो आप 1 के लिए इसे पढ़िए, और अगर आपने semester 2 में ले रखा है तो आप इसे semester 2 में पढ़ सकते हैं। सब्जेक्ट का जो हमारा नाम है वो है भारतीय भक्ति परंपरा और मानव मूल्य। इसकी हम यूनिट फर्स्ट करने वाले हैं, जिसका टाइटल है हमारा भारतीय भक्ति परंपरा। du के लिए, sol के लिए, ncweb के लिए, रेगुलर के लिए, सभी के लिए वीडियो जो है हेल्पफुल होने वाला है। अगर आपको कोई डाउट हो, कुछ पूछना हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। एकलव्य स्टडी पॉइंट ये मेरा यूज़र नेम है इंस्टाग्राम पे, ठीक है। और मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप। और Telegram Group में मैं आपको इसकी पीडीएफ अवेलेबल करवा दूंगा, तो आप एकलव्य स्नातक 1 से हमारा जो Telegram Group है उसमें जुड़ जाइए, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक बार आप ना चैप्टर को शुरू करने से पहले सिलेबस को ध्यान से देख लो। देखिए, 3 यूनिट है हमारी। पहली यूनिट में आपके ये 4 मेन टॉपिक है, जो कि इस वीडियो में आपको मैं अच्छे तरीके से समझा दूंगा। इसके बाद सेकंड यूनिट की वीडियो आएगी और थर्ड यूनिट की वीडियो आएगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहला हमारा जो टॉपिक है वो है भक्ति का अर्थ। भक्ति का क्या मतलब होता है। देखिए, भक्ति के लिए कोई एक सर्वमान्य परिभाषा नहीं है कि मैं आपको बता दूं कि भाई ये परिभाषा है, आप ये बोल सकते हो। नहीं, अलग-अलग विद्वानों ने भक्ति को लेकर अलग-अलग तरीके की बातें कही हैं, ठीक है। तो भक्ति को लेकर सभी के विचार जो है वो बिल्कुल ही अलग हैं। तो चलिए समझते हैं, भक्ति का अर्थ समझते हैं। देखिए, भक्ति जो है वो विश्वास और प्रेम से भरे भक्त के हृदय की मधुर भाव है। यानी जो भक्त होता है, ठीक है, उसके मन में अपने ईश्वर के प्रति प्रेम होता है, विश्वास होता है, उसके मन में ईश्वर के प्रति जो भाव होते हैं उसको हम भक्ति कहते हैं, ठीक है। जिसके द्वारा यानी भक्त, जिसके द्वारा भक्त और भगवान के बीच में पारस्परिक संबंध निर्धारित होता है। यानी कि ऐसे भाव, ऐसा विश्वास जिसके द्वारा ईश्वर और भक्त के बीच में जो संबंध स्थापित होता है उसको हम भक्ति के रूप में देखते हैं। अब देखिए क्या होता है कि जो भक्त होता है उसके मन से जो निकली हुई जो भावनाएं होती हैं, ठीक है, जो प्रेम भावना होती है, जो विश्वास की भावना होती है ईश्वर के लिए, उसको हम भक्ति के रूप में देखेंगे। इसमें क्या होता है, देखिए, मेनली हम जो होते हैं दो तरह के सुख होते हैं, एक होते हैं लौकिक सुख और एक होते हैं अलौकिक सुख, ठीक है। तो मेनली जो लोग लोग होते हैं वो लौकिक सुखों की तरफ भागते हैं, यानी कि जो लग्जरी लाइफ होती है, ठीक है। हर इंसान क्या चाहता है अपनी लाइफ में कि उसे सारी लग्जरी सुविधाएं मिले, ये लौकिक सुख है जो कि इस लोक में हमको मिलते हैं। लेकिन जो भक्त होता है ना, वो अपने ईश्वर की भक्ति करता है। उसके लिए वो कई बार कुछ भक्त ऐसे होते हैं जो कठोर तपस्या करते हैं, अपने आप को शारीरिक कष्ट देते हैं। किस लिए? क्योंकि उन्हें लौकिक सुख नहीं चाहिए, इस लोक का सुख नहीं चाहिए, उन्हें चाहिए अलौकिक सुख, यानी आध्यात्म का सुख। तो जो ईश्वर की भक्ति होती है ना, उसमें एक अलग सुख है, ठीक है, जिसको आध्यात्म सुख कहा जाता है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए, ये जो चैप्टर है इसमें बहुत ज़्यादा शुद्ध hindi है, आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी समझने में, लेकिन फिर भी मैं आपको अपना बेस्ट दूंगा, बेहतर से बेहतर एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो आप समझिए, ध्यान से देखेंगे तो आप समझ जाएंगे, ठीक है। आगे देखिए, जो भक्त होता है उसके मन से, यानी कि जो उसके शुद्ध अंतकरण से निकली हुई जो दिव्य प्रेम की उज्जवल धारा होती है, जिसके प्रभाव में गिरकर सांसारिक प्रेम, इंद्रिय सुख, अपनी समस्त अशुद्धियों को त्याग कर अलौकिक प्रेम के लौकिक आनंद में बदल जाता है। अब यहाँ पे आपको बिल्कुल समझ में नहीं आया होगा, मैं आपको फिर समझाता हूँ इसको थोड़ा आसान करके। देखिए क्या होता है, जो भक्त होता है वो अपने आप को ईश्वर की भक्ति में खोना चाहता है, ठीक है, अपने आप को ईश्वर में डुबो देना चाहता है। तो ऐसे में क्या होता है, वो अपने जो सांसारिक प्रेम होता है, जो सांसारिक जो सुख होता है, जो उसको इस लोक में मिलने वाला सुख है, ठीक है, उन सारी अशुद्धियों को वो त्याग देता है और एक अलौकिक प्रेम, ईश्वर के प्रति एक उसके मन में एक अलौकिक प्रेम होता है, उसके उस प्रेम के लिए वो लौकिक आनंद चाहता है, यानी कि ईश्वर के प्रेम में खो जाना चाहता है, ठीक है। उसमें जो उसे लौकिक सुख चाहिए, यानी इस संसार के सुख को छोड़कर ईश्वर की भक्ति में वो सुख ढूंढता है, समझ रहे हो। अब सुख ढूंढने वाले लोग अलग अलग चीज़ों में सुख ढूंढते हैं। जो नशे के आदी होंगे वो नशे में सुख ढूंढेंगे, ठीक है। जिनको क्रिकेट खेलना पसंद होगा वो क्रिकेट में अपना सुख ढूंढेंगे, जिसको पढ़ना पसंद होगा वो पढ़ने में, या जिसको कुछ गलत काम से सुख चाहिए होगा वो गलत कामों में सुख ढूंढेंगे। लेकिन जो एक भक्त होगा ना, वो ईश्वर से प्रेम करेगा, ठीक है, ईश्वर की भक्ति करेगा। उस भक्ति में वो लौकिक सुख, यानी जो इस संसार में मिलने वाला सुख है, जो हमें लग्जरी से मिलता है, वो लग्जरी को छोड़ के ईश्वर की भक्ति से उस सुख को प्राप्त करने की कोशिश करेगा। I hope आपको आसान किया, समझाया होगा, ठीक है। आगे चलिए और समझिए, श्रीमद् जो भागवत गीता है उसमें क्या कहा गया है समझिए। उसमें कहा गया है कि भक्ति करना इसलिए अनिवार्य है, इसलिए ज़रूरी है क्योंकि प्रभु ने हमें भक्त, पवित्र सदग्रंथों में भक्ति करने का आदेश दिया है। यानी कि भागवत गीता भी हमको ये कहते हैं कि भक्ति करना हमारे लिए अनिवार्य है, क्योंकि प्रभु जो है उन्होंने हमें अपने ग्रंथों के जरिए भक्ति करने का आदेश दिया है। क्योंकि बिना भक्ति के हमारा जो मोक्ष है, जिसके लिए हम जीवन जी रहे हैं, हमें मोक्ष चाहिए सभी को, हमें मोक्ष नहीं मिल पाएगा अगर हम भक्ति नहीं करते, ठीक है। जैसे कि एक रोग नाश के लिए हमें औषधि की दवाई औषधि यानी दवाई की ज़रूरत होती है किसी बीमारी को ख़त्म करने के लिए, ऐसे ही हमें अपने आत्म कल्याण के लिए, आत्मा के कल्याण के लिए भक्ति की आवश्यकता होती है, ठीक है। आगे देखिए, भक्ति शब्द का शाब्दिक अर्थ है सेवा करना या पूजा करना, अर्थात जो हमारे इष्ट देवता होते हैं उसके प्रति भक्ति और प्रेम भाव लगाव ये होता है। महर्षि जो व्यास जी हैं, व्यास जी क्या बोलते हैं, व्यास जी ने कहा है कि पूजा में अनुराग को भक्ति कहा जाता है। अब अनुराग का मतलब होता है प्रेम से, ठीक है, लगाव, यानी कि जो ईश्वर के प्रति जो हमारा प्रेम होता है, जो ईश्वर के प्रति हमारा लगाव होता है, उसको ही महर्षि व्यास जी ने क्या कहा है, भक्ति का नाम दिया है। भारतीय साहित्य, भारतीय धार्मिक जो साहित्य है, इसमें भक्ति का उदय जो है वैदिक काल से ही दिखाई पड़ता है। अब यहाँ पे देखिए दो तरह की चीज़ें आएंगी। जब भी हम भक्ति की बात करते हैं, भक्ति संप्रदाय की बात करते हैं, भक्ति काल की बात करते हैं, तो हमेशा हम मध्यकाल में जो भक्ति काल था 1350 से 1650 के आसपास, इसको हम भक्ति काल मानते हैं, ठीक है। ये जरूर भक्ति काल था, इसको hindi साहित्य का स्वर्ण काल भी कहा जाता है, लेकिन भक्ति की शुरुआत यहाँ से नहीं हुई है। भक्ति तो वैदिक काल में भी देखने को मिलती है जब वेदों की रचना हुई थी, ठीक है। तो यानी ये प्राचीन में भी अवेलेबल थी, प्राचीन काल में भी भक्ति जो थी वो उपलब्ध थी, ठीक है। लोग भक्त थे, भक्ति करते थे। मध्यकाल में थोड़ा इसको बल मिला था, बस यही फर्क है। आगे देखिए, अब बात करेंगे भक्ति की अवधारणा, इसका कॉन्सेप्ट क्या है। तो अब समझिए, देखिए यहाँ पे ना बहुत मुश्किल लैंग्वेज है, आपको धीरे धीरे थोड़ा सा दिमाग में बिठाना है। वीडियो अगर आपको समझना है सही तरीके से दो से तीन बार देखना है, आपको अच्छे से समझ में आएगी, ठीक है। देखिए, एक भक्त वह व्यक्ति होता है जो भक्ति या फिर भगवान या जो परमात्मा उनके हैं उसके प्रति प्रेमपूर्ण भक्ति का अभ्यास करता है। यानी कि हम क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। प्रैक्टिस का मतलब है जैसे हम धूप बत्ती चलाते हैं, जाप करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, या ये हमारे अभ्यास है, यानी हम अपने ईश्वर की पूजा करने के लिए यज्ञ कर रहे हैं, ये सब प्रैक्टिस में आता है, ठीक है। इसको रिलीजियस प्रैक्टिस कहा जाता है, ध्यान रखना। तो जो भक्त होता है वो क्या, भक्त एक ऐसा व्यक्ति होता है जो अपने भगवान के लिए, जो अपने जो परमात्मा है उसके लिए प्रेमपूर्ण भक्ति का अभ्यास करता है, यानी प्रैक्टिस करता है, ठीक है। यह एक भावात्मक और सनक या फिर भावुक उत्तेजना से बहुत अधिक है। इसको ये मत सोचना कि कोई भक्त है या कोई किसी का आ, किसी की पूजा करता है तो उसके अंदर कोई सनक है या कोई भावुक उत्तेजना है, नहीं, ये भक्ति जो होती है इससे बहुत ऊपर होती है, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, भक्ति के लिए कठोर भक्ति का मार्ग भी अपनाते हैं, ठीक है। कुछ लोग सरल भक्ति का मार्ग भी अपनाते हैं। तो ध्यान दीजिए अब यहाँ पे कठोर भक्ति के मार्ग के रूप में इसमें समर्पित अभ्यास शामिल है, जिसमें मानसिक और शारीरिक शुद्धि, प्रार्थना और अनुष्ठान होता है। यानी कि कठोर भक्ति मार्ग, जो कठोर भक्ति मार्ग अपनाते हैं वो क्या क्या करते हैं, मानसिक और शारीरिक शुद्धि के लिए प्रार्थना, अनुष्ठान वगैरह ये सारी चीज़ें करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कठोर भक्ति से क्या मतलब, देखिए भक्ति जो है वो कई तरीके से हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि आप संन्यास ले लो, आप विवाह ही ना करो और ईश्वर की भक्ति में खोए रहो, ऐसे नहीं है। आप गृहस्थ जीवन में, यानी कि आप विवाह करो, आप अपने बच्चे पैदा करो, बच्चों को पालो, उसके साथ भी आप ईश्वर को, ईश्वर की भक्ति कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये बताया गया है, ज़रूरी नहीं है कि आपको कठोर मार्ग ही अपनाना है। आप जो नॉर्मल मार्ग है, ठीक है, सांसारिक मार्ग है जो दुनिया करती है, आप उसके साथ भी ईश्वर की भक्ति कर सकते हैं। इसके बाद क्या है कि जो सनातन परंपरा है, जो हिंदू परंपरा है, इसमें भक्ति मार्ग का वर्णन जो है हमको मिलता है। भक्ति जो है वो तीन प्रकार के जो आध्यात्मिक अभ्यास होते हैं, यानी जो आध्यात्मिक प्रैक्टिस होती है, जो ईश्वर के प्रति जो हम जो भी अनुष्ठान वगैरह करते हैं, उसका एक पार्ट है भक्ति, ठीक है। इसमें आप ज्ञान लोक के बारे में भी पढ़ोगे। देखो ये भी एक मार्ग है। ज्ञान लोक में क्या होता है, लोग ज्ञान की प्राप्ति के लिए इधर उधर भटकते हैं। गौतम बुद्ध का एग्जाम्पल देखो, जैसे कि उनके पास क्या था, गौतम बुद्ध के पास सारी सुख सुविधाएं थी, उनके पास वो महल में रहते थे, हर चीज़ उन्हें महल के अंदर अवेलेबल थी, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी, लेकिन उन्होंने उस लग्जरी लाइफ को छोड़ दिया, ठीक है, ज्ञान की खोज की तरफ चल दिए वो। ये भी एक भक्ति का मार्ग है, ठीक है। ज्ञान योग, ज्ञान का मार्ग जो है ये भी एक भक्ति का ही टाइप्स है, इसे भी समझिए। इसके बाद है कर्म योग, यानी क्रिया। अब क्या है भाई, मनुष्य जो है अच्छे कर्म करके, जो कर्मा होता है, जो कर्म होता है, अच्छे कर्म करके, क्रिया करके, क्रिया योग में रहकर भी ईश्वर की भक्ति कर सकता है। तो ये वर्णन आपको पता है। और एक होता है ईश्वर में खो जाना, बिल्कुल ठीक है, वो भी भक्ति का एक मार्ग है। इसके बाद है कि भक्ति के प्रसिद्ध आचार्य जो है, जिनका नाम है गोस्वामी जी महाराज, ठीक है, जो गोस्वामी तुलसीदास जी है, ये क्या कहते हैं कि अनुकूलता के साथ कृष्ण की अनुशीलन, अनुशीलन भक्ति है।
और गोस्वामी तुलसीदास जो है ये कहते हैं राम की प्रीति को ही भक्ति का कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कहा है इन्होंने, कृष्ण के, कृष्ण में खो जाना, ठीक है, राम से प्रेम करना, इस तरीके से इन्होंने इसको भक्ति मार्ग के रूप में बताया है। गोस्वामी जी जो है, रूप गोस्वामी जी, इनके अनुसार क्या है, भक्ति भाव के लिए हमें ये हमारे अंदर ये चीज़ें होनी चाहिए, जैसे कि हमें शांत होना चाहिए, हमें कभी भी अपना समय जो है व्यर्थ में नहीं बिताना चाहिए, हमें हमेशा आशा, आशातीत रहना चाहिए, ठीक है। कुछ लोग होते हैं जरा सी कोई घटना हो जाती है दुखी हो जाते हैं और निराशा में डूब जाते हैं, ऐसे नहीं, हमें खुद भी आशातीत रहना चाहिए और, और आशा जगानी चाहिए दूसरों में, ठीक है। तड़प होनी चाहिए हमारे अंदर, हमारे अंदर ईश्वर के जप, जप करने में इंटरेस्ट होना चाहिए, हमारा रुचि होनी चाहिए, स्तुति करनी चाहिए हमें ईश्वर की। धाम जो होते हैं हमारे ईश्वर के जो पवित्र स्थान होते हैं उसके प्रति हमारे मन में प्रेम भाव होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है ऐसे अनुभव में व्यक्ति में भक्ति भाव का जन्म होता है। अगर ये चीज़ें हम अनुभव करते हैं तब हमारे अंदर क्या होगा, भक्ति भाव का जन्म होगा। ऐसा कौन कहते हैं, रूप गोस्वामी जी, ठीक है। आगे देखिए, भक्ति के प्रसिद्ध ग्रंथ हरि भक्ति रसा रसामृत सिंधु, इस ग्रंथ में भक्ति के पांच विशिष्ट भाव की चर्चा की गई है। वो विशिष्ट भाव कौन सा है, श्रृंगार, जो कि प्रेम से संबंधित है। वात्सल्य, जो छोटा बच्चा होता है ना, बच्चे के अंदर जो हमें भाव होते हैं, बच्चों के प्रति जो उसकी जो हरकतें होती है, ठीक है, उससे वात्सल्य वाला प्रेम होता है। दास्य मतलब हमें मतलब दास्य भाव से प्रेम करना चाहिए, ईश्वर की भक्ति करनी चाहिए। सख्य, सख्य मतलब सखा भाव से, एक मित्र की भांति हमें ईश्वर से प्रेम करना चाहिए और शांत रहकर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये भक्ति के कुछ इन्होंने क्या बता दिए, विशिष्ट भाव बता दिए। ये भाव आप समझिए, सूरदास जैसे जो कवि हैं इन्होंने भी इन भावों पे विस्तार से चर्चा की। अगर आप सूरदास के काव्य को पढ़ोगे तो आपको उसमें जो भक्ति काव्य इनके हैं उसमें आपको ये सारे रस जो है देखने को मिल जाएंगे। आगे देखिए, अब समझिए श्रृंगार कहाँ पे है। सूर की गोपियों के साथ की गई लीलाओं में श्रृंगार दिखता है, यानी जो कृष्ण है जो गोपियों के साथ जो लीलाएं कर रहे हैं उसमें श्रृंगार रस दिखेगा आपको, श्रृंगार दिखेगा, ठीक है, प्रेम भाव दिखेगा। कृष्ण के बाल वर्णन में वात्सल्य दिखेगा, यानी जब हम कृष्ण की बाल लीला देखते हैं, आप कृष्ण लीला देखेंगे आप टीवी वगैरह में, तो जो जब कृष्ण भगवान छोटे थे तो जो उनकी लीलाएं होती थी, जैसे वो माखन चुरा कर खाना, ठीक है, अपने गाय को चराने ले जाना और वहाँ पे और जो उनकी मासूमियत जो आपको दिखेगी उससे उसे वात्सल्य कहा जाता है, ठीक है। यानी कृष्ण के जो बाल लीला का जो वर्णन है उसे वा, वो वात्सल्य उसमें दिखता है। विनय के पद, जहाँ पे हम विनय रहते हैं, बिल्कुल विनम्र होते हैं, ठीक है, झुककर बात करते हैं, सामने वाले को बहुत ज़्यादा सम्मान देते हैं, तो उसको दास्य बोलते हैं। यानी कि कई लोग जो है ईश्वर की भक्ति में अपने आप को ईश्वर का दास मानते हैं, ठीक है, अपने आप को दास भाव से पूजा करते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको समझना है। तो श्रृंगार, वात्सल्य, दास्य भाव और सख्य, कुछ जगह पे क्या होता है सखा मानकर भी, जैसे कि आप देखोगे ग्वाल बाल जो है, जैसे कि जहाँ पे कृष्ण भगवान जो होंगे अपने दोस्तों के साथ जब गाय वगैरह चराने जाते होंगे तो वहाँ पे सख्य भाव आपको देखने को मिलेगा। तो जहाँ पे भी इनके काव्य में ये सारी चीज़ें मिलेंगी तो वहाँ पे आपको अलग अलग तरह के भाव देखने को मिलेंगे, ठीक है।
फिर इसके बाद सांसारिकता से विरक्त, यानी ये जो संसार है इस दुनिया से बिल्कुल मोह माया से दूर होना, विरक्त होना, ठीक है, ऐसे भाव में आपको शांत भाव दिखेगा, शांत भाव से भक्ति मिलती है। तो ये भाव है जो हमें पता होने चाहिए। भक्ति के क्षेत्र में नवधा भक्ति का बहुत ज़्यादा महत्व। नवधा मतलब नौ तरह का, ठीक है, नौ तरह की भक्ति। तो नवधा भक्ति के अंतर्गत भक्ति के नौ टाइप्स बताए हुए हैं, नौ प्रकार हैं, जिसमें श्रवण करना यानी सुनना, जिसमें हम ग्रंथ वगैरह सुन सकते हैं, ठीक है, भजन वगैरह सुन सकते हैं, ईश्वर के जो ईश्वर के लिए जो हमारे धर्मगुरु बताते हैं वो उन बातों को सुन सकते हैं। कीर्तन आप जानते हैं, कीर्तन करना, स्मरण करना, पाद सेवन। पाद सेवन का मतलब है जो पद होते हैं, आप देखते होंगे कि जो ईश्वर के जो जो पैरों के निशान बनाए होते हैं, ठीक है, मंदिरों में होते हैं कई जगह पे, और जो चप्पल होते हैं लकड़ी की, उसको नाम याद नहीं आ रहा मुझे, उसे क्या बोलते हैं, हाँ चरण पादुका, चरण पादुका बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है, ये इसका सेवन करना, उसकी उसकी पूजा करना, अर्चना करना, वंदना करना, दास्य भाव से, सख्य भाव से आत्मनिवेदन, ये सारे क्या है, भक्ति के नौ प्रकार हैं। तो जो भक्ति करते हैं ना लोग अलग अलग प्रकार से करते हैं। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। एक महिला थी, उस महिला ने कृष्ण को अपना पति माना, ठीक है, अपना पति मानकर उसकी पूजा करी। एक महिला थी जो बूढ़ी महिला थी, उसने भगवान कृष्ण की छोटी सी मूर्ति अपने घर में स्थापित करी। उन्होंने कृष्ण को अपना बेटा मान के यानी पुत्र मानकर उसकी भक्ति की। तो सभी अलग अलग तरीके से, कोई है वो अपने आप को उस कृष्ण का दास मानकर उनकी पूजा कर रहा है, कोई अपने आप को कृष्ण का मित्र यानी सखा मानकर पूजा कर रहे हैं। तो सभी अलग तरीके से मतलब ईश्वर को मान सकते हैं। तो यहाँ पे ये सारे बताए हुए हैं। भक्त कवि सूर, तुलसी, कबीर, इन सब की जो आप रचनाओं को पढ़ेंगे, ठीक है, तो उसमें आपको पता लगेगा कि इन्होंने भी भक्ति के इन प्रकारों का सुंदर वर्णन कर रखा है। आपको इनकी रचनाओं में भी ये चीज़ें देखने को मिलेगी। अब बात करेंगे थोड़ा अलग प्रकार, प्रेम मार्गी, जो निर्गुण काव्य धारा थी, इसमें क्या था, प्रेम मार्गी जो सूफी कवि थे, उन्होंने कृष्ण धारा हो या राम धारा, राम काव्य धारा हो, सभी में भक्ति को देखा, उन्होंने हर जगह भक्ति को देखा। इस युग में भी हमें तुलसी, सूर, कबीर और जायसी जैसे जो चिंतक हैं, इनके विचारक जो है, ऐसे कवि हमें आज के समय में भी मिलते हैं, ठीक है, जिनका भक्ति के प्रति जो नज़रिया था वो काफ़ी मतलब अलग था। इन सभी परिभाषाओं को अगर हम निचोड़ें तो हमको एक चीज़ पता लगती है, ठीक है, इतना जितना अभी तक हमने पढ़ा है इस सबको निचोड़ दें तो हमें एक लाइन में आंसर मिल जाएगा कि भक्त यदि ईश्वर से प्रेम करता है, यानी भक्त ईश्वर के प्रति अपना लगाव रखता है, यदि भक्त ईश्वर के प्रति अपना झुकाव रखता है, ठीक है, ईश्वर की ओर उन्मुख होता है, तो यही सरल शब्दों में भक्ति है। तो I hope आपको समझ में आया होगा भक्ति का क्या मतलब है। अगर सरल शब्दों में सिंपल समझे तो ईश्वर के प्रति भक्त का प्रेम, ईश्वर के प्रति भक्त के मन में लगाव, ईश्वर के प्रति भक्त के मन में झुकाव होना चाहिए, ठीक है, ये सब जो है ये भक्ति है।
भक्ति के विभिन्न संप्रदाय और सिद्धांत, इसको समझिए। ऐसा माना जाता है कि भक्ति परंपरा जो है वो दक्षिण भारत से शुरू हुई है, ठीक है, दक्षिण से शुरू हुई है और फिर ये धीरे धीरे इसका प्रचार प्रसार होता गया और ये फिर ये उत्तर की साइड में आ गई, ठीक है। तो एक श्लोक है, आप इसे समझिए कि भक्ति द्राविण उपजी लाए रामानंद, ठीक है, यानी कि रामानंद जो है वो कहीं ना कहीं द्रविड़ साइड से मतलब भक्ति को लेकर आए हैं। भक्ति की इस विकास यात्रा में बहुत सी रुकावट, बहुत सी बाधाएं, बहुत सी समस्याएं आई, लेकिन भक्ति के जो विभिन्न संप्रदाय हैं, ठीक है, जैसे वैष्णव संप्रदाय, इनके जो आचार्य थे, जो गुरु थे, उन्होंने विभिन्न सिद्धांतों की प्रतिष्ठा करने वाले आचार्यों ने भक्ति के विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। यानी भक्ति के मार्ग में बहुत तरह की समस्याएं भी आई, लेकिन जो आचार्य थे वो लगे रहे, उन्होंने क्या करा, भक्ति के मार्ग का प्रचार किया। इन ज्ञानी महापुरुषों ने सामान्य जनता को अपने दर्शन, जो इनकी फिलोसफी थी, जो इन्होंने जीवन में सीखा था, अपनी फिलोसफी, अपने दर्शन के आधार पे जो आध्यात्मिक सिद्धांत है, उसको उन्हों-, उन्होंने जनमानस को यानी जनता को सरल भाषा में समझाने का प्रयास किया, ठीक है। भक्ति का जो मार्ग है ना काफ़ी कठिन है, उसको समझना भी काफ़ी कठिन है, लेकिन ज्ञानी महापुरुषों ने क्या करा, अपने जो दर्शन को बहुत ही आसान भाषा में ज-, जनता को समझाने का प्रयास किया। वैष्णव भक्तों ने अपने विभिन्न संप्रदायों के माध्यम से भक्ति के व्यवहारिक रूप को सामने रखा। तो भक्ति के दार्शनिक जो आचार्य थे, जो वैष्णव भक्त थे, इन्होंने भक्ति का जो प्रैक्टिकल जो रूप होता है, व्यवहारिक जो रूप होता है, उसको सामने रखा कि भक्ति करेंगे तो क्या फ़ायदे होंगे, कैसे भक्ति करनी चाहिए, इस तरीके से। लेकिन जो दार्शनिक, जो फिलोसफर जो आचार्य थे, इन्होंने अपने सिद्धांतों के माध्यम से ईश्वर, जीव, जगत, मोहमाया, मोक्ष वगैरह इन सब चीज़ों की सरल व्याख्या जनता के सामने करी, ठीक है। ईश्वर क्या है, जीव क्या है, ये जगत कैसे आया, किसने बनाया, कौन इसको चलाता है, मोह माया क्या है, मोक्ष कैसे प्राप्त होगा, ऐसे जो शब्द, जो ये शब्द आप सुनते हो, इनकी व्याख्या जो है ये विभिन्न जो भक्त दार्शनिक थे वो करते थे। अब बात करेंगे भक्ति के प्रमुख संप्रदाय और सिद्धांत प्रस्तुत करने वाले आचार्य। तो सबसे पहले बात करेंगे राधा वल्लभ संप्रदाय, ठीक है। इसका जो प्रचार है वो हित हरिवंश ने किया था। ये क्या थे, ये राधा और कृष्ण की जो युगल उपासक थे, यानी इनकी जो एक मूर्ति होती थी राधा और कृष्ण की, उनकी ये पूजा करा करते थे। ये क्या करते थे, ये भगवान कृष्ण की तुलना में राधा को अधिक महत्व देते थे, इसीलिए इनके संप्रदाय के आगे राधा वल्लभ यानी राधा को अधिक महत्व दे रहे हैं, ठीक है। भक्त राधा के साथ कृष्ण की उपासना करते थे, यानी राधा के साथ कृष्ण की उपासना कर रहे हैं, और इनके अनुसार कृष्ण के अंदर ही सभी शक्तियां विद्यमान हैं। ये कहते हैं कि शक्तियां जो जितनी भी है वो सारी भगवान कृष्ण के अंदर है। गोप गोपियों के साथ लीलारत इस संप्रदाय ने भक्तों ने राधा वल्लभ के नाम से राधा कृष्ण की उपासना की है। तो यहाँ पे आपको सीधा सीधा दो तीन चीज़ समझनी है। सबसे पहले कि इसका प्रचार किसने करा, हित हरिवंश ने करा। कैसे पूजा करते हैं, तो कृष्ण और राधा का युगल यानी दोनों की पूजा करते हैं, ठीक है। और किसको ज़्यादा महत्व देते हैं, तो आपको याद रखना है राधा को ज़्यादा महत्व देते हैं। ये किसको सर्वशक्तिमान मानते हैं, तो कहते हैं कि कृष्ण जो है सर्वशक्तिमान है, सारी जो शक्ति है वो उनके अंदर है, ठीक है। और इन्होंने राधा वल्लभ के नाम से इनके संप्रदाय को जाना जाता है, क्योंकि ये राधा वल्लभ के नाम से इनकी उपासना वगैरह होती है, ठीक है। तो ये एक संप्रदाय हो गया, इसके बहुत सारे लोग हैं जो इससे जुड़े हुए थे। एक है निम्बार्क संप्रदाय।
इस, इसके तहत क्या होता है कि राधा कृष्ण के बाईं ओर, यानी कृष्ण के लेफ्ट साइड में राधा जी जो है उनकी मूर्ति बिठाई जाती है। भक्त जो है भगवान के इस रूप की पूजा करते हैं, यानी कृष्ण है उसके बाएं ओर क्या है, राधा जी को बिठाया हुआ है। कृष्ण भक्तों पर कृपा करने के लिए ही अवतार लेते हैं। इनका कहना है कि जो कृष्ण है वो अपने भक्तों पर कृपा करने के लिए विभिन्न प्रकार के अवतार लिया करते हैं और स्वयं शिव और परम ब्रह्म कृष्ण इस रूप की वंदना करते हैं। भक्त जो है, ये यहाँ पे एक चीज़ समझिए, भक्त जो है दैन्य भाव से भावना भगवान की उपासना करते हैं। दैन्य का मतलब है दरिद्र भाव से, ठीक है, दरिद्र, अपने आप को दरिद्र समझ के ईश्वर की पूजा करते हैं, ये इनके अंदर भाव होता है। और फिर प्रेम भक्ति के माध्यम से जीवन के अमृतत्व को प्रदान करते हैं, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। कुछ चीज़ें तो आपको ऐसी ही लग रही होगी जो थोड़ी मुश्किल है, सच में मुश्किल है, क्योंकि ज़्यादा ही अच्छी hindi दे रखी है तो समझने में दिक्कत आएगी। लेकिन आपको ना हर संप्रदाय के बारे में थोड़ी थोड़ी नॉलेज हो जाएगी, तो आपको इतना ही काफ़ी है। एक से दो बार वीडियो को देखो और समझने का प्रयास करो, हो जाएगा, ठीक है। मुश्किल ज़रूर है पर इतना भी मुश्किल नहीं है कि आपको समझ में ना आए। सखी संप्रदाय, इस संप्रदाय को चलाने वाले स्वामी हरिदास जी हैं, ठीक है। इन्होंने भगवान कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया है और इन भक्तों का ऐसा मानना है कि भगवान कृष्ण जो है वो परम ब्रह्म है, सबसे ऊपर वही है। उनका एक छोटा सा जो अंश है उसने सृष्टि की रचना करी है, वही उनका छोटा सा अंश जो है वो सृष्टि की रक्षा करता है और सृष्टि का संहारक है, ठीक है। ये देवता अपनी सुंदर लीलाओं में लीन रहते हैं, नित्य इधर से उधर विहार करते हैं, विहार का मतलब इधर से उधर भ्रमण करते हैं और, और श्रृंगार की लीला करते हैं, ठीक है, ये इनका कहना है। तो ये सखी संप्रदाय हो गया। अब गौड़ीय संप्रदाय, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो गौड़ीय संप्रदाय को चलाने वाले जो थे वो स्वामी चैतन्य महाप्रभु थे और इन्होंने एक, इनका जो ग्रंथ है वो किस नाम से जाना जाता है, चरितामृत, ठीक है, चरितामृत। इस ग्रंथ में इन्होंने राधा कृष्ण का जो स्वरूप है, जो सुंदर स्वरूप है, उसका बहुत ज़्यादा डिटेल में विस्तार से बिल्कुल मतलब वर्णन कर रखा है और इनकी जो शक्तियां हैं उसको बहुत विस्तार से वर्णन है, बहुत डिटेल में बताया हुआ है इन्होंने। ये कहते हैं कि श्री कृष्ण जो है वो अनंत शक्तियों के स्वामी हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा शक्ति है। उनमें एक विशिष्ट शक्ति जो है वह है अलादीनी शक्ति, यानी आनंद प्रदान करने वाली शक्ति, यानी कि ऐसी शक्ति जिसे वो लोगों को, जनता को आनंद प्रदान कर सकते हैं। राधा जो है वो इसी शक्ति का रूप है। चैतन्य महाप्रभु ने श्री कृष्ण को ब्रजेंद्र कुमार कहा है, ठीक है, इनको अलग नाम दिया है। राधा कृष्ण की लीलाओं में इनको माधुर्य भाव दिखता है। माधुर्य भाव क्या होता है? प्रेम करना किसी से, ठीक है, यानी कि इस प्रकार से भक्ति करना जिसमें अपने ईश्वर को सब कुछ मान लेना, ये माधुर्य भाव होता है, एक प्रेम भाव होता है ईश्वर के प्रति। अब इस माधुर्य भाव में ही अलग-अलग तरीके से लोग ईश्वर की पूजा करते हैं। मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि एक महिला थी, बूढ़ी महिला, उसने कृष्ण की मूर्ति बिठाई थी और वो अपने उसको बेटा मान के पूजा करती थी, यानी वहाँ पे उन्होंने अपना पुत्र मान लिया। एक महिला थी, उसने क्या करा, अपने कृष्ण को अपना पति मान लिया और पति मान के पूजा किया। ये जो माधुर्य भाव होता है, यानी कोई अपना बेटा मान के, कोई अपना सखा मान के, कोई अपना पति मानकर, कोई उसे सर्वशक्ति मान के पूजा कर रहा है, ये सब माधुर्य भाव के तहत आ जाता है, ठीक है।
इसके बाद है वल्लभ संप्रदाय। तो वल्लभ संप्रदाय को चलाने वाले जो थे वो थे स्वामी वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य ने ब्रज में रहे थे ये, और वहाँ पे इन्होंने कृष्ण की भक्ति की थी, ठीक है। और इनका महत्व बहुत ज़्यादा है क्योंकि इन्होंने अष्टयाम की सेवा पे ज़्यादा बल दिया था। इसमें आठ तरह की चीज़ें हो जाती है, जैसे मंगलाचरण, श्रृंगार, ग्वाल, राजयोग, उत्थापन, भोग, संध्या आरती, शयन, इन तरह की चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। ये सब इनके पूजा पाठ में शामिल होता है। वल्लभ जी जो है इनके अनुसार श्री कृष्ण जो है वो पूर्ण ब्रह्म है। इनको ये संपूर्ण ब्रह्म मानते हैं, यानी सबसे ऊपर मानते हैं, और इन्हीं को ये परम ब्रह्म कहते हैं, इन्हीं को सच्चा सच्चिदानंद कहते हैं, इनको सर्वशक्तिमान मानते हैं, सर्वज्ञ यानी कि हर जगह है, और ये आनंद प्रदायिनी यानी सभी को आनंद प्रदान करते हैं। ये सारी शक्तियों का केंद्र जो है वो कौन है? भगवान श्री कृष्ण है, ऐसा इनका मानना है, ठीक है। अब हम बात करेंगे भक्ति के जो मेन दार्शनिक थे और उनके द्वारा जो सिद्धांत दिया गया था उसको समझेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे शंकराचार्य जी की। इनका जन्म जो था वो दक्षिण भारत में मालाबार प्रदेश में हुआ था, और ये क्या थे, ये ब्राह्मण थे। इन्होंने अनेक स्थानों पर मठों की यानी कि जो आश्रम होते हैं उनकी स्थापना करवाई थी, और महिलाओं को छोड़कर इन्होंने सभी को संन्यास की दीक्षा दिलाई थी, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, जात पात का जो जो प्रथा, जाति पाति वाली प्रथा चल रही थी, इस पर इन्होंने बिल्कुल भी विश्वास नहीं किया। हुआ क्या था कि देखिए हिंदू धर्म में बहुत ज़्यादा कुरीति आ गई थी, यानी यहाँ पे जातिगत भेदभाव बहुत ज़्यादा थे। तो ऐसे में इन्होंने हिंदू धर्म में सुधार लाने के लिए, ठीक है, ये सिद्धांत दिया था। तो इन्होंने इसीलिए जाति पाति पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं किया, और इनका सिद्धांत जो था वो अद्वैतवाद का सिद्धांत कहलाता है, ठीक है। नाम याद रखना, अद्वैतवाद। जिस सिद्धांत में जीव और ब्रह्म में भेद ना हो उसे अद्वैत कहा जाता है। जीव और ब्रह्म क्या है आगे इसको भी बताया जाएगा। इनका ये जो सिद्धांत था बहुत ज़्यादा फेमस हो गया। पश्चिम में भी इनके सिद्धांत को बहुत ज़्यादा सराहना मिली। कोई भी ऐसा आचार्य नहीं है जिन्होंने इनके सिद्धांत को का नाम सामने ना रखा हो, सभी इसको मानते थे। आचार्य शंकर शंकराचार्य ने 32 वर्ष की कम आयु में ही 272 ग्रंथ की रचना कर दी थी, और सबसे फेमस जो है इनकी रचना वो है ब्रह्मसूत्र का भाष्य, ठीक है। अब इनका जो सिद्धांत था उसमें ब्रह्म और जीव की बात है तो इसको समझ लेते हैं। ब्रह्म से क्या मतलब है चलिए समझते हैं। इन्होंने अद्वैत सिद्धांत के अनुसार ब्रह्म की सर्वोच्च सत्ता बताई, यानी ब्रह्म जो है वो सबसे ऊपर है, सबसे विशिष्ट उसका स्थान है। ये स्थान जो है वो समय से विलक्षण है, समय के अनुसार है, ठीक है। ये शंकराचार्य जी कहते हैं कि जो हमारा शरीर होता है वो जड़ होता है, स्थिर होता है, ठीक है, और जो आत्मा होती है वो चेतन होती है। यानी कि शरीर तो मर मर जाएगा लेकिन हमारी आत्मा जो है वो अमर है, इसका मतलब ये है। और इनका सार जो है वो ब्रह्म है। तो ब्रह्म जो है वो सूक्ष्म और दृष्टांत है, इसको सिद्ध नहीं किया जा सकता कभी भी, ठीक है। ब्रह्म को ये कहते हैं कि जो इनका जो सिद्धांत है, ये कहते हैं कि अद्वैतवाद के अंतर्गत ब्रह्म, जीव, माया, इसके बारे में इन्होंने अपना सिद्धांत बताया। तो अब ब्रह्म, जीव, माया क्या है ये समझिए। ब्रह्म से तो इन्होंने ईश्वर की तरफ इशारा किया है, जीव से क्या मतलब है इसको समझते हैं। ये कहते हैं कि अविदा, अविदा का मतलब होता है अज्ञानता। अज्ञानता के कारण क्या है, जीव को जीव कहा जाता है, यानी मनुष्य जो है वो एक तरह से जीव है, उसको अज्ञानता के कारण क्या कहा जा रहा है, जीव। ये कहते हैं परमात्मा जो है वो आकाश की तरह सर्वत्र है, यानी कि परमात्मा ईश्वर जो है वो आकाश की तरह हर जगह है। जैसे आसमान जो होता है हर जगह आपको मिलेगा, ऐसे ईश्वर हर जगह होता है। आत्मा जो है वो ईश्वर का छोटा सा रूप है। जब आत्मा शरीरबद्ध होती है, यानी जब आत्मा जो है किसी शरीर में चली जाती है तो उसको जीव कहा जाता है, ठीक है, और हम उसको जीव के रूप में देखते हैं। आत्मा और ब्रह्म एक, एक ईश्वर का अंश है। अब यहाँ पे समझिए एक चीज़ को, इन्होंने क्या बोला है कि एक दो चीज़ें बताई है, ठीक है। एक तो इन्होंने बताई है आत्मा और एक बताया है जीव। जब आत्मा किसी शरीर में चली जाती है, ठीक है, शरीर के अंदर होती है, तो लोग उसको जीव कहते हैं, क्योंकि वो अज्ञानी है, उनको नहीं पता कि वो शरीर नहीं बल्कि शरीर के अंदर एक आत्मा भी है। लोग नहीं जानते। क्यों नहीं जानते? क्योंकि भाई उनको ज्ञान नहीं है, उनको अविदा है, यानी कि अज्ञानता के कारण है, ठीक है। ये कहते हैं कि जब अविदा यानी जब अज्ञानता समाप्त हो जाती है, तो जब समाप्त हो जाएगी तो वो शरीर उनको शरीर नहीं दिखेगा, बल्कि वो उसको आत्मा के रूप में देखेंगे, ठीक है। इसी को ब्रह्मात्मकता के रूप में जानते हैं। अब बात करेंगे माया की। माया क्या है? अविदा को इन्होंने ये जो अज्ञानता है इसी को माया कहा है। शंकराचार्य जो है इन्होंने माया को इंद्रजाल कहा है। इंद्रजाल क्या होता है? जो दिखता तो है पर होता नहीं है। तो यही कहते हैं कि जो संसार है ना, ये जो जगत है, ये एक ऐसी सत्ता है जिसके पीछे दुनिया भाग रही है। ये, ये एक ऐसी चीज़ है जो हो-, होता है पर वो, वो किसी के काम नहीं आता, ठीक है। इसीलिए इन्होंने क्या कहा है, अद्वैत सिद्धांत के अनुसार सत्य ही ब्रह्म है। ये सत्य को सबसे ज़्यादा महत्व दे रहे हैं और जगत जो है, ये संसार जो है, उसको एक माया के रूप में बता रहे हैं, ठीक है। हमें माया के रूप पीछे नहीं भागना चाहिए, हमें सत्य के पीछे भागना चाहिए, ईश्वर के पीछे भागना चाहिए, ऐसा ये बताते हैं। इसके बाद आ, आ जाते हैं रामानुजाचार्य। तो जो रामानुजाचार्य हैं इनका समझिए, इनका जन्म जो है वो भी दक्षिण भारत में हुआ है और ये नाथ मुनि के शिष्य थे। नाथ मुनि ने दक्षिण में वैष्णव जो अलवार भक्त थे उनके गीतों का संकलन करके प्रबंध, प्रबंधम नाम का एक ग्रंथ बनाया था, ठीक है। शंकराचार्य ने अद्वैत की प्रतिष्ठा की थी, लेकिन उसमें भक्ति की थोड़ी कमी थी। उनकी अगर आप शंकराचार्य के विचारों को पढ़ोगे तो वहाँ भक्ति आपको ज़्यादा नहीं दिखेगी। इसीलिए रामानुजाचार्य जो है इन्होंने क्या करा, उस कमी को पूरा करने के लिए इन्होंने उसको आगे बढ़ाया। उत्तर भारत की और भक्ति को बढ़ाने में इनका सबसे बड़ा नाम है, ठीक है, इनका काम आता है उसमें। और बड़े लंबे समय तक इन्होंने प्रचार करा, क्योंकि 120 वर्ष की आयु में ही इनकी मृत्यु हुई थी, यानी इतने लंबे समय तक ये जिए और इन्होंने क्या करा, जो ईश्वर का प्रचार प्रसार किया इन्होंने। रामानुजाचार्य जो थे इन्होंने प्रधा-, प्रस्थान त्रयी, उपनिषद, ब्रह्मसूत्र और गीता पर अपने विचार लिखे थे। फिर वेदांत सार, वेदार्थ संग्रह, वेदांत दीपिका, इस पे इन्होंने ग्रंथ की रचना करी। तो ये उनकी कुछ रचनाएं हैं। अब बात करेंगे इनके सिद्धांत की। तो इन्होंने श्री राम, अभी तक आप कृष्ण के बारे में पढ़ते आ रहे थे, इन्होंने रा-, श्री राम में अपने संप्रदाय की स्थापना की, जिसका विरोध भी हुआ। इसके बावजूद इन्होंने अपने सिद्धांत को आगे बढ़ाया। इन्होंने क्या करा, जो शंकराचार्य का जो मायावाद था, जो माया की बात थी, उसका इन्होंने विरोध कर दिया। शंकराचार्य जो थे वो जगत को असत्य मानते थे, लेकिन ये जगत को सत्य मान रहे हैं, यानी सत्य मान रहे हैं, ठीक है। ये मानते थे कि जीव और जगत जो है दोनों ही ईश्वर के शरीर हैं, यानी ईश्वर का ही अंश मान रहे हैं, जीव को भी और जगत को भी। ईश्वर इन दोनों से विशिष्ट है, स्पेशल है, इसलिए इनके जो सिद्धांत है उसको विशिष्टाद्वैतवाद कहा जाता है, ठीक है। रामानुजाचार्य जो है, रामानुजन जो है, इनके सिद्धांत को विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत कहा जाता है। तो दो, जो पहले अद्वैतवाद था शंकराचार्य का, उससे डिफरेंट है ये, ठीक है। आगे चलते हैं, बात करते हैं माधवाचार्य की। तो इनका जन्म जो था वो बेलीग्राम में हुआ था और बचपन जो है इनका वहीं बीता और ब्राह्मण परिवार में ये पैदा हुए थे। तो कुछ लोग कहते हैं कि इनका जो, जो जन्म है वो रागपीठ नामक जगह पे हुआ था, ठीक है। अलग-अलग इनके जन्म को लेकर विवाद है। इनका बचपन का नाम वासुदेव था। इनकी बुद्धि तो कुशाग्र थी, लेकिन इनका पढ़ाई में मन नहीं लगता था। ग्यारह वर्ष की आयु में क्या करा इन्होंने, अद्वैत मत में के सन्यासी से अपना सन्यास की दीक्षा ले ली। जब सन्यास ले लेते हैं हम तो हमारा नाम बदल जाता है, आपको पता हो, तो एक नया नाम मिलता है। तो इनको जो नया नाम मिला वो पूर्ण प्रज्ञ मिला। लेकिन सन्यास के बाद कई जगह पे इनका नाम आनंद तीर्थ भी माना जाता है, ठीक है। कुछ जगह पे कहते हैं कि इनका नाम पूर्ण प्रज्ञ था, पर कुछ ऐसा भी कहते हैं कि सन्यास के बाद इनका नया नाम जो था वो आनंद तीर्थ था। अनेक वर्षों तक इन्होंने प्रार्थना की, उपासना की, भक्ति की, स्वाध्याय किया, समाधि में लगे रहे, गीता वेदांत इसके बारे में लिखते रहे, ठीक है। उपनिषदों के बारे में इन्होंने लिखा, महाभारत के सार के रूप में इन्होंने भारत तात्पर्य निर्णायक नामक की एक बुक लिखी और सैंतीस ग्रंथ जो है इनको इन्होंने लिखे थे। शंकराचार्य ने संन्यास पे बल ज़्यादा दिया था तो इन्होंने भक्ति पे ज़्यादा बल दे दिया, ठीक है, उनसे अपोजिट है इनकी विचारधारा। तो शंकराचार्य ने संन्यास पे बल दिया, रामानुजा रामानुजाचार्य जो थे इन्होंने भक्ति पे बल दिया। इसके बाद बात करते हैं माधवाचार्य के सिद्धांत जो है इनके ये। तो माधवाचार्य ने द्वैत संप्रदाय की स्थापना की थी, ठीक है, और शंकराचार्य और रामानुजाचार्य जो थे इनका इन्होंने विरोध कर दिया। इनके अनुसार पांच प्रकार के भेद बताए गए हैं, जैसे जीव ईश्वर के बीच में भेद, जीव जीव के बीच में भेद, ईश्वर और जड़, जड़ का मतलब यहाँ पे शरीर से है, शरीर के बीच में भेद, जीव और जड़ के बीच में भेद, ठीक है, जड़ और जड़ के बीच में भेद। इस तरीके से इन्होंने पांच तरह के भेद बता दिए। फिर इन्होंने जो पूजा, जो पाठ होता है, पूजा पाठ जो होती है, जो हमारी साधना होती है, उसके तीन तरीके बता दिए। एक तो तरीका है अंकन। अंकन का मतलब होता है अपने शरीर पे शंख चक्र बनवा लेना, यानी कि एक टैटू टाइप का बनवाया जाता है। कामना नामकरण, यानी कि विष्णु भगवान के नाम पे अपने जो बच्चे होते हैं उनका नाम रख लेना। भजन करना, यानी धार्मिक भजन हो, मानसिक वाचिक भजन, इस तरीके के भजन करना, ये इनके सिद्धांत है। इसके बाद बात करते हैं निम्बार्काचार्य के बारे में, ठीक है। ये ये भी ब्राह्मण थे और इनका जन्म वेलरी में हुआ था और इनके जन्म के बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं है। ऐसा कहा जाता है कि इनका पहले इनका नाम भास्कर, भास्कराचार्य होता था, ठीक है। और इनको सुदर्शन का अवतार भी बताते हैं कई जगह पे, लेकिन एक इनके पीछे एक बड़ी सी कहानी है, ये कहानी समझिए। इनको बहुत ही शक्तिशाली और अवतार के रूप में बताया गया। देखिए, इनका संबंध एक जनश्रुति से है, एक, एक मतलब एक कहावत है, एक कहानी मान लो इनके ऊपर है। ये कहा जाता है कि ये वृंदावन के पास रह, रहा करते थे। एक बार कोई इनके घर में अतिथि आ जाता है, ठीक है, फिर ये बातें करते रहते हैं तो तत्व चिंतन वगैरह में काफ़ी समय हो जाता है, सूर्यास्त होने को हो जाता है, यानी शाम होने को हो जाती है। तो ये बोलते हैं अतिथि से कि चलो खाना खा लेते हैं, लेकिन अतिथि जो होते हैं वो कहते हैं नहीं सूर्यास्त हो चुका है, अब तो मैं खा, खाना नहीं खा पाऊंगा, ठीक है, सूर्यास्त होने वाला है, मैं खाना नहीं खाऊंगा। तो इन्होंने क्या करा, अपनी योग शक्ति से सूर्य की गति जो थी, जो सूर्यास्त की ओर जा रहा था, उसको रोक दिया, ठीक है। और अतिथि ने जब देखा कि सूर्यास्त नहीं हो रहा तो उसने भोजन कर लिया। तब उसके बाद फिर इन्होंने उसको वापस सूर्य को जाने दिया, सूर्य अपना अस्त हो गया। तभी से भास्कराचार्य की बजाय इनका नाम जो पड़ गया वो निम्बकाचार्य पड़ गया, ठीक है। और ये काफ़ी फेमस हो गए, ऐसी इनके पीछे एक कहानी बताई जा रही है। निम्बकाचार्य जो थे इन्होंने ब्रह्मसूत्र पर वेदांत, वेदांत परिजात सौरभ नाम से एक भाष्य लिखा था, अपने विचार लिखे थे। और ये दक्षिण के थे लेकिन वृंदावन में रहे। और पहले आचार्य, ये पहले ऐसे आचार्य हैं जो भारत में राधा कृष्ण की भक्ति को जिन्होंने आगे बढ़ाया था। इंपॉर्टेंट है तो निम्बकाचार्य बिल्कुल याद करके जाना है। इनके सिद्धांत को समझ लीजिए। इनका जो सिद्धांत था वो द्वैताद्वैत सिद्धांत है, ठीक है। इसमें द्वैत सिद्धांत भी है और अद्वैत सिद्धांत भी है। इनका जो संप्रदाय था उसमें क्या है, राधा कृष्ण की पूजा होती है और जो साधक हैं वो क्या करते हैं, तिलक लगाते हैं चंदन का। भागवत पुराण जो है वो इनका मेन ग्रंथ माना जाता है। ईश्वर और जीव दोनों की ये जो दोनों की ईश्वर और जीव दोनों ही इनकी दृष्टि में आत्मचेतन माना जाता है, ठीक है। ये जो ये कहते हैं कि जो जीव होता है, जो उसकी शक्ति जो होती है वो लिमिटेड होती है, सीमित होती है, लेकिन ईश्वर की शक्ति जो होती है वो असीमित होती है, मतलब इतनी ज़्यादा होती है जिसकी कोई तुलना नहीं कर सकते। और इनका सिद्धांत जो है वो भेदाभेद या फिर इसको द्वैताद्वैत भी कहा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका वल्लभाचार्य। वल्लभाचार्य का जन्म जो था वो दक्षिण में हुआ था और ये भी एक ब्राह्मण परिवार में जन्मे थे, ठीक है। और वल्लभ दिग्विजय नाम का जो ग्रंथ है उसमें इनके पूरे जीवन की बातें पता लग जाती है। दस वर्ष की छोटी सी आयु में इन्होंने वेद, पुराण, उपनिषद का अध्ययन कर लिया था। उत्तर भारत की इन्होंने बहुत सारी यात्राएं करी, ये गोकुल गए, गोवर्धन गए, ठीक है। वहाँ पे फिर इन्होंने श्रीनाथ मंदिर की स्थापना कर दी और जब इन्होंने श्रीनाथ मंदिर स्थापित किया फिर इसी को वल्लभाचार्य जो थे विष्णु स्वामी नाम नामक आचार्य की परंपरा से आते थे और इसी की परंपरा को फिर इनके जो शिष्य थे उन्होंने आगे बढ़ाया था, ठीक है। वल्लभाचार्य तक आते आते संप्रदाय के 700 आचार्य हो चुके थे, यानी 700 इस संप्रदाय के आचार्य हो चुके थे। वल्लभ संप्रदाय में विष्णु स्वामी को ही मेन माना जाता है, ठीक है, मेन माना जाता है। वल्लभाचार्य ने वेदांत पर अणुभाष्य लिखा, अपने विचार लिखे, फिर इन्होंने इस पर टिप्पणी लिखी और कुल मिला के चौरासी के करीब इन्होंने ग्रंथ लिख दिए। वेद, उपनिषद, ब्रह्मसूत्र, गीता, भागवत, इन सबको ये प्रमाणिक मानते थे और इनका मत जो था वो शुद्धाद्वैत और विशुद्धाद्वैत कहलाता था, इनका जो विचार थे। निम्बक निम्बार्क के बाद वल्लभाचार्य और चैतन्य महाप्रभु ये जो थे, इन सभी ने कृष्ण भक्ति का बहुत प्रचार किया था। कृष्ण की लीलाएं जो थी, दृश्य जो लौकिक अलौकिक हर तरह की लीलाओं का चित्रण इनकी रचनाओं में मिलता है, ठीक है। राधा कृष्ण की जो लीलाएं थी उसका वर्णन मिल जाता है। वृंदावन में जो गोलोक था, जहाँ पे गोकुल वगैरह था, उसका वर्णन मिल जाता है। तो इन सब चीज़ों का वर्णन जो है आपको इनकी रचनाओं में मिलेगा। वल्लभाचार्य जो थे इनका सिद्धांत समझिए, ठीक है। वल्लभाचार्य जो थे रुद्र संप्रदाय इन्होंने चलाया था, जिसको शुद्धाद्वैत कहा जाता था। शुद्धाद्वैत जो है वो दो शब्द से मिलकर बना है, एक शुद्ध और एक अद्वैत, इससे दोनों से मिलकर शुद्धाद्वैत बनता है। इसका मतलब होता है माया संबंध से रहित ब्रह्म, यानी ये जो मोह माया, ये जो संसार, ये जो जगत है, इससे बिल्कुल रहित होना और ईश्वर में घुलना। शुद्धाद्वैत मार्तंड नाम की एक ग्रंथ है जिसमें बताया गया है कि भाई माया संबंध से कैसे रहित हटकर मतलब ब्रह्म की ओर जा सकते हैं। और ब्रह्म के इन्होंने छह धर्मों के बारे में बताया है, यानी ऐश्वर्य, बल, यश, श्री, ज्ञान, वैराग्य, ये सब इनके महत्वपूर्ण इनके उद्देश्य हो जाते हैं, ठीक है। तो ये कहा जाता है कि ब्रह्म जो है वो धर्म संस्थापन के लिए अवतार लेते हैं। जब धर्म संस्थापन करना होता है तो ब्रह्म जो होते हैं वो अलग-अलग रूपों से अवतार लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इनकी विचारधारा। भारत की संस्कृति, एकता और भक्ति को समझते हैं। देखिए भारत की संस्कृति की संकल्पना को समझिए। भारत जो एक विशाल देश है, एक ऐसी विशाल आबादी वाला देश है जहाँ पे अलग-अलग धर्मों को, अलग-अलग जातियों को मानने वाले लोग रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे लोगों का जो रहन सहन है, खान पान है, या जो उनके रीति रिवाज हैं, ठीक है, उनकी भाषा है, इसमें आपको विशिष्टता दिखाई देगी, हर जगह आपको विविधता दिखाई देगी, ठीक है। तो भारत क्या है, एक ऐसा देश है जहाँ पे बाहरी देशों से भी लोग आए, अलग-अलग धर्मों के लोग आए, वो यहाँ पे आए तो उनके उनके जो अलग-अलग धार्मिक विचार थे उसको भारतीयों ने ग्रहण किया, ठीक है। उससे फिर हमारी जो संस्कृति में एक अलग जो ताना बाना था वो बुन गया था। तो ये भारतीय संस्कृति की संकल्पना है। आगे समझते हैं। सेकंड पॉइंट है हमारा कि भारतीय संस्कृति का इतिहास एवं अनेकता का विस्तार। तो जो भारतीय संस्कृति का अगर हम विकास का अध्ययन करेंगे तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि भारतीय संस्कृति का इतिहास अगर हम ध्यान से देखें तो हमें पता लगेगा कि प्राचीन काल से लेकर अब तक एक साझा संस्कृति हमारे भारतीय जो इतिहास है इसमें हमें साझा संस्कृति का इतिहास देखने को मिलेगा। हर काल में क्या हुआ, यहाँ पे मिली जुली संस्कृति के दर्शन होते हैं।
यहाँ भारत में क्या है, अलग अलग समय में अलग अलग शासकों के शासन रहे हैं। जैसे कि अगर मैं दक्षिण भारत का उदाहरण दूं तो पांडे, चेर, चोल, ये सब राजा थे। इन्होंने अपने समय में अलग अलग तरह के मंदिरों का निर्माण किया, करवाया, बड़े बड़े मंदिर बनवाए, ठीक है। तो इनसे आज भी दक्षिण भारत की एक पहचान जो है वो कायम होती है। जैसे जैसे मध्यकाल आता गया तो धार्मिक विश्वास जो थे उसमें कुछ जो बदलाव है वो देखने को मिले। इमारतें जो थी उसमें भी हमें कुछ बदलाव देखने को मिल रहे थे। मंदिर, स्तूप वगैरह जो थे वो समय समय के साथ बनते गए, बिगड़ते गए, नए बनते गए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो जैसे जैसे समय आगे बढ़ा है तो विचारधारा में, संस्कृति में कुछ परिवर्तन देखने को मिला है। अगला है एकता का इतिहास एवं परंपरा। भारत जो है बहु बहुलतावादी संस्कृति के बावजूद यहाँ पे क्या है, साझी संस्कृति की एकता को देखा जा सकता है। कहने के लिए हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा विविधता है, बहुत ज़्यादा वैरायटी है, लेकिन उतनी वैरायटी होने के बाद भी, इतने अलग अलग तरह के लोग होने के बाद भी हमारे यहाँ पे एक साझी संस्कृति का जो कॉन्सेप्ट है वो अभी भी है, ठीक है। यहाँ पे अलग अलग मतों, आस्थाओं, विश्वासों, भाषाओं को बोलने वाले लोग रहते हैं। इतना ज़्यादा डिफरेंस होने के बाद भी इनके बीच में आपको एकता देखने को मिलती है। मध्यकाल आया तो मध्यकाल में भी कुछ सांस्कृतिक मिलाप होते हैं, ठीक है। भक्ति के नए स्वर देखने को मिलते हैं। और साहित्य के स्तर पे देखें तो इस समय में मध्यकाल में भक्ति को लेकर, धर्म को लेकर बहुत सारी मतलब जो संस्कृति को लेकर कई सारे जो रचनाएं थी वो लिखी गई थी। दक्षिण भारत में अलवार जो संत थे, ठीक है, उनकी रचनाएं लिखी गई थी। मध्यकाल में और परिवर्तन आने लगा, फिर सगुण भक्ति, निर्गुण भक्ति, इस तरीके से बांटा गया। सूफी संत आ गए तो उनकी फिर जो विचारधारा थी वो आने लगी। तो इस तरीके से इतनी ज़्यादा विविधता होने के बाद भी भारत में सांस्कृतिक एकता आपको दे, देखने को मिलेगी। नेक्स्ट आपका फोर्थ पॉइंट है भारतीय भक्ति काल का उदय और भक्ति आंदोलन का स्वरूप और इसकी विशेषता। ठीक है, लगभग छठी शताब्दी में भक्ति आंदोलन का जो प्रारंभ है वो विष्णु भक्त अलवारों और शिव भक्त नयनारों के नेतृत्व में हुआ था। ये क्या करते थे, ये तमिल भाषा, ये दक्षिण भारत से थे तो तमिल भाषा में जो अपने इनके ईश्वर होते थे उनकी स्तुति में ये अपने जो भजन वगैरह थे वो गाते थे। एक, एक जगह से दूसरी जगह पे जाते रहते थे, भ्रमण करते रहते थे, ठीक है। फिर जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है उन्होंने भक्तिकाल को बाहरी आक्रमण की प्रतिक्रिया माना। हजारी प्रसाद द्विवेदी जो है उन्होंने भारतीय परंपरा का अपना स्वतः स्फूर्त विकास इसको मानते हैं। तो भक्ति की शुरुआत जो है वो द्रविड़ प्रदेश यानी कि जो दक्षिण भारत है वहाँ से हुई थी और उसके बाद ये उत्तर भारत में आई थी। उत्तर भारत में लाने का श्रेय किसको जाता है, रामानंद जी को जाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। फिर जो रामचंद्र शुक्ल है ये भक्ति काल के वर्गीकरण को दो धारा में बांट देते हैं, कहते हैं एक निर्गुण धारा एक सगुण धारा है, ठीक है। फिर ग्यारहवीं शताब्दी की बात करें तो यहाँ पे सूफीवाद जो था एक विकसित आंदोलन बन चुका था। इस्लामी दुनिया मतलब जो इस्लामी जो सिलसिले थे इनका गठन होने लगा था और मुस्लिम वगैरह आने लगे थे, तो, तो भी वहाँ पे भक्ति के जो विचारधाराएं थी उसमें परिवर्तन होने लगा था। फिर आपका पांचवा पॉइंट जो है यह है कि साहित्य, भारतीय सांस्कृतिक एकता और भक्ति मूल्य, इसको समझिए। भक्ति आंदोलन भले ही देश के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग रूपों से हुआ हो, ठीक है, लेकिन इनके जो मूलभूत सिद्धांत थे वो एक जैसे थे, चाहे उत्तर भारत में हो चाहे दक्षिण भारत में, सिद्धांत एक जैसे थे। पूरे भारत में भक्ति आंदोलन को एक साथ जोड़ते हैं।
भक्ति का ये जो अखिल भारतीय स्वरूप है, यानी पूरे भारत का स्वरूप जो है, ये मनुष्य की सत्ता को सर्वश्रेष्ठ मानता था। सभी जातिगत, वर्गत, वर्गगत और जन्म धर्म के आधार पे जो होने वाले जो भेदभाव थे इसका विरोध करता है, ठीक है। क्योंकि जो भक्ति आंदोलन है, आप किसी भी संत के बारे में पढ़ लो, चाहे कबीर के बारे में पढ़ लो, चाहे मीराबाई के बारे में पढ़ लो, चाहे गुरु नानक के बारे में पढ़ लो, ठीक है, किसी के बारे में भी पढ़ लो, सभी ने जो जाति वाले भेदभाव थे उसके खिलाफ बोला है, धर्म वाले भेदभाव थे उसके खिलाफ बोला है, ठीक है। जो समाज में जो उत्पीड़न वाली जो, जो प्रथाएं चल रही थी उसके विरोध में बोला है। इस दृष्टि से उभरने वाले संत में जैसे कबीर हो गए, ठीक है, इस कबीर के बाद मीराबाई हो गई, ये गुरु नानक हो गए, ये सब आ जाते हैं। तो जो कबीर थे इन्होंने क्या कहा था, कबीर कहते थे कि ईश्वर जो है वो निर्गुण है, निराकार है, उसकी कोई, उसका कोई आकार नहीं है। उनकी भक्ति भावना में समाज सुधार की भावना देखी जाती है। तो कबीर जो थे वो समाज सुधारक के रूप में भी जाने जाते हैं, ठीक है। अगर बाबा गुरु नानक की बात करें तो उन्होंने जो धर्म में जो बाहरी जो आडंबर थे उसका इन्होंने विरोध किया था। जैसे कि ये जो यज्ञ वगैरह, ये जो हमारे धर्मों में जो परंपरा थी उसको ये सही नहीं मानते थे। ये कहते थे हमें माला से जप करना चाहिए, ठीक है। तो सब, सभी जो, जो भक्ति संत हुए उन्होंने अपने अपने तरीके से धर्म को परिभाषित करने की कोशिश की है, सबने अलग अलग अपने विचार रखे हैं। मीराबाई की बात करें तो इसने जो, जो स्त्री का जो दायित्व होता है उस, उसको निभाने से मना कर दिया था, क्योंकि इनका विवाह जो था इनकी मर्जी के खिलाफ करा दिया गया था और ये कृष्ण को ही अपना सब कुछ मानती थी। तो ऐसे में क्या हुआ था भाई, इन्होंने घर बार त्याग दिया था, अपना पितृसत्तात्मक जो समाज था उसका विरोध किया था और एक सन्यासिनी वाला जीवन बिताया था इन्होंने। फिर बात करेंगे हम सूफी धारा के कवि जो है मलिक मोहम्मद जायसी। इन्होंने भारतीय संस्कृति को आधार बनाकर प्रेम परक जो कहानियाँ थी, ठीक है, इसके साथ सूफियों ने साहित्य के क्षेत्र में प्रवेश किया और सूफी कवियों ने जनमानस में जो रचे बचे जो लोक जीवन था उसको आधार बनाकर लौकिक और अलौकिक प्रेम में अपना साहित्य का जो दर्शन था वो कराया। तो सूफी जब आए तो उन्होंने अलग तरीके से अपनी रचनाएं करी, उसमें प्रेम मार्ग को इन्होंने दिखाया, ठीक है, तो ये हो जाएगा। इसके बाद सिक्स पॉइंट देखिए, सामाजिक जड़ता को तोड़ते हुए भक्ति की प्रतिरोधी का स्वरूप और चेतना। यहाँ पे मैं आपको पॉइंट अंदर नहीं पढ़ रहा, मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, जो मेरी बातें आप उसको देख के समझिए, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, भक्ति आंदोलन ने सामाजिक जो जड़ता थी उसको तोड़ दिया, समाज में एक चेतना का जन्म हुआ, यानी लोग जागरूक होने लगे, ठीक है। जो समाज में जो बुराइयां फैली हुई थी, जो कुरीतियां फैली हुई थी, उसके खिलाफ लोगों ने विरोध करना शुरू करा। धर्म के नाम पे जो अंधविश्वास, पाखंड और जो ये कर्मकांड वगैरह चल रहे थे, इसका लोग खुलकर विरोध करने लगे थे। जाति व्यवस्था से जो त्रस्त समाज था वो भी कहीं ना कहीं जागरूक हो गया था, इसके लिए भी जो भक्ति आंदोलन थे उसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो भक्ति आंदोलन एक तरह से बहुत ही समाज के लिए समाज सुधारक सुधारक भी रहा है।
फिर संत कवियों की बात करें तो कबीर जी, रैदास जी, नानक जी, दादू दयाल जी, ये जो कवि थे इन्होंने जन सामान्य में आत्मसम्मान और सच कहने का साहस उत्पन्न किया, मानवीय एकता और ईश्वर के समक्ष सबकी समानता की बात की, ठीक है। इन्होंने जाति प्रथा का खुलकर विरोध करा था। नेक्स्ट आपका लास्ट पॉइंट है कि भारतीय सांस्कृतिक एकता के स्वरूप में भक्ति का प्रभाव क्या था। तो भक्ति आंदोलन जो था वो प्राचीन भारतीय मनीषी, मनीषी आएगा, ठीक है, मनीषी जो थे, जो ऋषि वगैरह होते थे, ज्ञान, दर्शन, इन सब की धारा था। और इसमें क्या था, भक्ति आंदोलन में आपको समाज के जो सभी वर्ग थे सभी को महत्व दिया गया था। यहाँ पे जातिगत कोई भेदभाव नहीं था, ठीक है। आराधना की जो पद्धति होती थी, जो तौर तरीके होते थे, जैसे उपासना, भाषा, साहित्य, मंदिर, मूर्ति, स्थापत्य कला, इन सब चित्रों को, इन सब चीज़ों को, संस्कृति के जो विभिन्न आयाम थे, भक्ति आंदोलन की इसमें छाप दिखती है और जनता के मन में ये बिल्कुल बस चुकी थी। तो ये जो मध्यकाल वाला जो समय था भक्ति आंदोलन वाला, इस समय जो था ये बहुत ज़्यादा प्रबल था, क्योंकि हर कोई इनकी विचारधाराओं से प्रभावित हो रहा था। नेक्स्ट है आपका भक्ति का अखिल भारतीय स्वरूप। तो देखिए भक्ति के बीज जो हैं, जो इसकी शुरुआत जो है वो हमें वैदिक वाङ्मय में, इसका मतलब होता है वैदिक जो साहित्य था वहाँ से ही प्राप्त हो जाता है, ठीक है। देश काल की जो परिस्थितियाँ थी उसमें धीरे धीरे भक्ति की धारा जो थी कभी फैल जाती थी, कभी संकुचित हो जाती थी, यानी कम हो जाती थी। भक्ति काल जैसे जैसे आता गया तो भक्ति निर्गुण और सगुण भक्ति में बट गई थी। निर्गुण भक्ति जो थे वो ज्ञान मार्गी और प्रेम मार्गी में बट चुके थे। सगुण भक्ति जो थी वो राम भक्ति और कृष्ण भक्ति, इस तरीके से बांट के देखा जाता था, ठीक है। आज भी भक्ति समाज को अनेक ऐसी मान्यताएं दी जाती हैं, यदि समाज उनका पालन करे तो समाज को सुंदर बनाया जा सकता है। अब इसमें ना भक्ति मार्ग को लेकर विद्वानों ने अलग-अलग तरह के विचार दिए। कुछ विद्वान ऐसा मानते हैं कि ये जो भक्ति की जो प्रतिक्रिया थी ये इसलिए आई थी क्योंकि इस्लाम के विरुद्ध ये प्रतिक्रिया थी, क्योंकि इस समय में इस्लामिक शासन हो चुका था, तो ये जो थे इस्लामिक ये मुसलमान शासक होते थे, तो ये जो हिंदू या जो गैर हिंदू होते थे उनसे जजिया कर लेते थे, उनके साथ शोषण करते थे, ठीक है, उनको जबरन धर्म परिवर्तन कराया गया, मंदिरों को तोड़ दिया गया, तो ये सारी चीज़ें हो रही थी। तो ऐसे में कुछ विद्वान हैं वो ये कहते हैं कि इस समय में जो अत्याचार था वो बढ़ रहा था, इसलिए लोग भक्ति मार्ग की तरफ ज़्यादा गए थे। ईसाई मत का प्रभाव भी से भी इसको जोड़ के देखते हैं, इस्लाम से जोड़ के भी देखते हैं, तो विद्वानों के अलग अलग विचार हैं। किसी विद्वान ने स्थापित करने का प्रयास किया कि ये भी बताने का प्रयास किया कि यह भारतीय चिंताधारा का जो चिंताधारा है उसकी स्वाभाविक विकास था। तो किसी विद्वान ने ये कहा कि जो दक्षिण और उत्तर में जो भक्ति आंदोलन थे उसकी वजह से ये सब हुआ है। तो इस तरीके से हम अलग-अलग विचार जो, जो विचारक हैं उनकी विचारधारा में अलग-अलग मिलती है, सबने भक्ति को अलग रूप से देखा है, ठीक है, सब अपने अपने तरीके से इसको एक्सप्लेन करते हैं। इसके बाद देखिए इस दृष्टि से भक्ति आंदोलन का मूल्यांकन करने वाले ऐसा मानते हैं कि बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी में जो नगरीकरण की जो प्रक्रिया थी जो तेज़ी से बढ़ रही थी, ठीक है, इसके साथ ही यह आंदोलन जो था ये नगरों में फैला और इसको सफल बनाने में शिल्पकार, व्यापारी, दस्तकार जो थे इन सब ने अपनी अपनी भूमिका निभाई थी। धीरे धीरे ये जो आंदोलन था ये किसान समुदाय भी इसमें शामिल होने लगा था। द्विवेदी जी कहते हैं कि जो नीची समझे जाने वाली जाति थी, ठीक है, उसके कवि जो थे वो निर्गुण भक्ति में ज़्यादा अधिक जुड़ रहे थे। इसी वजह से शिल्प और कृषिकार जो थे, जो किसान वगैरह थे, वो भी इससे जुड़े हुए थे। इस तरह कृषि उत्पादन में वृद्धि और शिल्प शिल्प का जो विकास हो रहा था, उससे जो आर्थिक सामाजिक जो समाज की संरचना बदल रही थी, जो ऐसे लोग थे जिनका शोषण हुआ करता था, जो दमित समुदाय था, वो भी धीरे धीरे मतलब अपनी संवेदना को लेकर खुलकर सामने आने लगा था। इस तरीके से जो ये भक्ति आंदोलन था, इसका चरित्र जो था अखिल भारतीय हो चुका था, यानी कि पूरे भारत में हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि ये जो भक्ति है ना, भक्ति आंदोलन जो है, ये शुरुआत बेशक से इसकी दक्षिण भारत से हुई है, लेकिन धीरे धीरे ये उत्तर में और फिर पूरे भारत में ये फैलने लगा था। तो I hope आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।